Hello everyone, welcome to Quant Study. ये हमारी नई सीरीज़ है जिसमें हम लेटेस्ट जॉब अपडेट्स जो हैं अपने चैनल के थ्रू जो भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें बताने की कोशिश करते हैं ताकि जल्दी से जल्दी उन्हें JOBS के बारे में पता चले। तो आज हम बात करने वाले हैं जो हमारी जे एंड के यू टी में 900 पोस्ट्स निकलने वाली हैं मेडिकल ऑफिसर्स की, उसके बारे में। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमारे चैनल पर ऑलरेडी एक कोर्स फ्री में अवेलेबल है। जे एंड के बैंक ने जो अभी नोटिफिकेशन निकाली थी regarding J and K bank PO and J and K bank banking associate, उससे रिलेटेड हमने अपना कोर्स शुरू करवा दिया है, जिसमें मैं और GOMINI मैम मिलकर रीजनिंग आप, आप लोगों को पढ़ा रही हैं और VISHAL सर, SAMBHAV सर और NITIN सर अपना क्वांट का कोर्स ले रहे हैं। ये देखिए, रीजनिंग में हमारा सिलेबस मैं जो कवर कर रही हूँ वो है syllogism, machine input output, circular and linear sitting arrangements, puzzles and coding de coding decoding. ठीक है, अभी तक मैंने साइलॉगिज्म ख़त्म करवा दिया है एंड मशीन इनपुट आउटपुट में करवा रही हूँ अभी। अगर आपको देखना हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहीं GOMINI ma'am blood relations, order and ranking, coded inequality, directions and distance, ये टॉपिक्स आपको GOMINI मैम करवाने वाली हैं। ओके, जिसमें से GOMINI मैम अभी आपको इनइक्वालिटीज़ करवा रही हैं। तो अगर आपको ये टॉपिक्स भी देखने हैं तो आप GOMINI मैम की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। क्वांट की अगर हम बात करें तो NITIN सर हमारा अर्थमेटिक को ले रहे हैं, जिसमें उन्होंने परसेंटेज ख़त्म करवा दिया है, रेशो एंड प्रपोर्शन उनका ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। ओके, और VISHAL सर जो हैं वो स्पीड मैथ्स करवा रहे हैं, जिसमें अभी वो नंबर सीरीज़ पे फोकस कर रहे हैं। आई विल हाईली रिकमेंड कि आप स्पीड मैथ्स की क्लासेस पक्का से देखिए, क्योंकि ये क्लासेस जो हैं आपकी पूरी क्वांट में हेल्प करने वाली हैं। वहीं पे SAMBHAV सर जो हैं वो आपकी डीआई की क्लासेस ले रहे हैं। अभी उन्होंने पाई चार्ट्स कराना शुरू किया हुआ है, उन्होंने बेसिक्स पाई चार्ट्स के करवा दिए हैं और अब वो आपको डीआई के थोड़े बेटर लेवल पर क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट कि आज की रिक्रूटमेंट क्या है, राइट। सो हमारी स्टेट, हमारी जो यूटी है उसमें एक ऑर्डर निकला है मेडिकल ऑफिसर्स की पोस्ट का, जिसमें उन्होंने स्पेसिफाई किया हुआ है कि हमारी यूटी में 900 पोस्ट्स, यस 900 पोस्ट्स जो है मेडिकल ऑफिसर्स के लिए निकलने वाले हैं जल्दी ही। ओके, उसके लिए ऑर्डर इशू हो चुका है ऑलरेडी। और ये जो एग्ज़ाम है ये कौन कंडक्ट करवाएगा, ये JKPSC के अंडर आ चुका है, जो एस आर ओ दो सौ दो, जो आपका एस आर ओ दो सौ दो है वो लगेगा इस रिक्रूटमेंट पर। तो ये रिक्रूटमेंट आपकी जो हमारे जितने भी मेडिकल रिलेटेड सब्सक्राइबर्स हैं या मेडिकल रिलेटेड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, राइट। सो यही आप देख लीजिए, यहाँ पर यही मैंने लिखा हुआ है कि 900 आपकी पोस्ट्स निकलने वाली है JKPSC जो रिक्रूट करेगा। और ये जो पूरी रिक्रूटमेंट है ये एस आर ओ 202 के अंडर होगी। ओके, मैं आपको एक बारी ऑफिशियल ऑर्डर भी दिखा देती हूँ ताकि आपको पता चले कि ये न्यूज़ ऑथेंटिक है। ओके, देखिए, ये देखिए, ये ऑफिशियल ऑर्डर है जिसमें इन्होंने स्पेसिफिकली बताया हुआ है। देखिए, I am directed to enclose herewithin the requisition form one duly filled in for filling up of 900 posts of medical officers of health and family welfare department. और इसी ऑर्डर में उन्होंने कैटेगरी वाइज भी जो है अपनी पोस्ट्स को डिफाइन कर दिया हुआ है कि जनरल जो है, देखिए जनरल में इन्होंने 450 पोस्ट्स निकाली हुई हैं, एससी कैटेगरी में 72 हैं, एसटी में 90 हैं, सोशल कार्डर में सोशल कास्ट जो है उसमें 36 हैं, एएलसी में 36 हैं, आरबीए में 90 हैं, पीएसपी में 36 हैं और ईडब्ल्यूएस की 90 पोस्ट्स हैं। ये बहुत ज़्यादा पोस्ट हैं। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि इसके लिए पढ़ना आप शुरू कर दीजिए और ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारी स्टेट की गवर्नमेंट जॉब लेने के लिए। अब देखिए, इस ऑर्डर में एक और नई चीज़ इन्होंने लिखी थी कि जो पुरानी इन्होंने वैकेंसीज निकाली थी 2018 में, उसमें जो 50 वैकेंसीज रह गई थी, जो वेकेंट रह गई थी, उसे वापस से ये रिफिल करेंगे। सो, हमारी ये 50 वैकेंसीज भी इन वैकेंसीज में ऐड हो जाएंगी, ऐड ऑन हो जाएंगी। ओके, देख लेते हैं अब इस जो ऑर्डर निकला है उसमें क्या है एग्जैक्टली। I know कि ये ऑर्डर इतना क्रिस्प नहीं है, इतना क्लियर नहीं है, तो मैं आपको एक बारी फिर से बता देती हूँ कि इसमें क्या है।
देखिए इसमें पोस्ट्स किस किस की हैं। ओपन मेरिट में 450 पोस्ट्स हैं, शेड्यूल कास्ट में 72 हैं, राइट। शेड्यूल ट्राइब में 90 पोस्ट्स हैं, सोशल कास्ट जो है उसमें 36 पोस्ट अवेलेबल हैं आपकी। जो एएलसी की कैटेगरी होती है, जो बॉर्डर लाइन की कैटेगरीज होती हैं, उनके लिए भी 36 पोस्ट्स अवेलेबल हैं। पीएसपी वालों के लिए भी 90 पोस्ट्स अवेलेबल हैं, ओके, एंड ईडब्ल्यूएस वालों के लिए भी 90 पोस्ट अवेलेबल हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा पोस्ट हैं। आई होप कि जो मेडिकल स्टूडेंट्स होंगे वो बहुत खुश हुए होंगे इस वैकेंसी के बारे में सुन के, ओके। और एक और चीज़ की रिजर्वेशन इन्होंने रखी हुई है, अगर कोई भी एक्स सर्विसमैन का रिलेटिव, मतलब किन मीन्स कि उनकी फैमिली में से कोई है या फिर कोई फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन है, उन्हें भी रिजर्वेशन प्रोवाइडेड है S R O two ninety four के अंडर, ओके। सो, अ, आप अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए इस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड, राइट। अब देख लेते हैं एक बारी, मैंने इस रिक्रूटमेंट में एस आर ओ 202 के बारे में बहुत बात की हुई है, तो बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होगा कि S R O two zero two होता क्या है। सो मैं बता देती हूँ कि S R O two zero two क्या होता है। देखिए S R O two zero two अगर मैं आपको लेमैन लैंग्वेज में बताऊँ तो कुछ नहीं है। जब आप अपनी जॉब शुरू करते हैं, हर एक जॉब में एक प्रोबेशन पीरियड होता है, वैसे ही S R O two zero two is just a category जिसमें आपका प्रोबेशन पीरियड लगता है जब भी आप स्टेट की जॉब ज्वाइन करते हैं, राइट। जिसमें आपको पाँच फर्स्ट फाइव इयर्स के लिए प्रोबेशन पे डाला जाता है, जिसमें आपको आपकी बेसिक सैलरी मिलती है, इसीलिए इसे S R O two zero two बोला गया है, ठीक है। तो ये जो सर्विसेज हैं, ये देखिए, the services of the appointee are regularised after completion of five years. Five years के बाद ही वो अपनी फुल सैलरी के लिए एलिजिबल होते हैं, okay. So S R O two zero two in short यही है कि फाइव इयर्स तक आप प्रोबेशन पीरियड पर रहेंगे अपनी बेसिक सैलरी पर, एंड जब आपके फाइव इयर्स कंप्लीट हो जाते हैं तो आपको फुल सैलरी मिलेगी, राइट। अब, अ, ये S R O, S R O two zero two तो थोड़ा कंट्रोवर्शियल ही टॉपिक है, क्योंकि अभी रिसेंटली इस पे एक कमेटी बनाई गई है इसको रिव्यू करने के लिए कि क्या अब हमारे यूटी में S R O two zero two होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। बट लेट्स होप कि everything goes for the betterment of the students. So तब तक के लिए तो यही नोटिफिकेशन है। अब वेट करते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन का, फिर हम एक और वीडियो लेकर आएंगे जहाँ पे हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एग्जाम पैटर्न कैसा होगा वो सब भी आपको बताएंगे। Till then keep preparing and आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को जाकर, अ, फॉलो कर लीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो। And, uh, for more JK Bank updates also you can come to this channel. Thank you. Okay.